हेलो my dear students, देखिए बेटा आज मैं आप लोगों के लिए organic chemistry में जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट name reactions हैं जो रिपीटेडली पूछी जाती हैं वो सारी की सारी name reactions आपको बताऊंगा कि आप उन्हीं रिएक्शंस को करके जाइएगा। बहुत सारी रिएक्शंस है बेटा नेम रिएक्शन, तो बच्चों को ना बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होती है कि सर ये वाली याद करते हैं तो वो भूल जाते हैं, ये वाली करते हैं तो वो भूल जाते हैं, तो बच्चों को ना बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होती है। मैं आप लोगों को बस कुछ चुनिंदा name reactions बताऊंगा जो उसमें आपको पक्का फंस जाती हैं। क्लियर है? तो चलिए स्टार्ट करते हैं important name reaction organic compound के लिए। ठीक है, इसको एक दिमाग में सेट कर लीजिएगा बेटा, हेलो एल्केन हेलो एरीन से कभी नहीं आएगी, कभी नहीं आएगी, I am damn sure. ठीक है, तो यहां पे डाल लीजिए सबसे पहले important name reactions, important name, important name reactions बेटा। तो सबसे पहला आपको अल्कोहल फिनॉल ईथर में बताता हूं, अल्कोहल फिनॉल ईथर के अंदर कि कौन कौन सी आपको पढ़नी है अल्कोहल फिनॉल एंड ईथर। सबसे पहली कोलबेज पढ़ लीजिएगा, कोलबेज रिएक्शन इंपॉर्टेंट है। दूसरी Reimer Tiemann, Reimer Tiemann, Reimer Tiemann पढ़ लीजिएगा बेटा, रिएक्शन इंपॉर्टेंट है। इसके अंदर ये इंपॉर्टेंट रिएक्शन है दोनों बेटा, क्लियर है। और आपकी आ जाती है एक विलियमसन, विलियमसन, ठीक है। अब हम आते हैं इसमें, बस यही तीन रिएक्शंस पढ़ के जाइएगा, इंपॉर्टेंट नेम रिएक्शन। अब आते हैं हम aldehyde, ketones and carboxylic acid पे, कार्बोक्सिलिक एसिड्स पे, ठीक है। तो इसमें देखते हैं कि भाई इंपॉर्टेंट कौन कौन सी है। सबसे पहली सबसे पहली रोजनमुंड को तो डाल लीजिएगा टारगेट पे, रोजनमुंड को, रोजनमुंड रिडक्शन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। दूसरी वुल्फ किश्नर, वुल्फ किश्नर, वुल्फ किश्नर साथ में पढ़ के क्लेमेंशन भी डाल लीजिएगा, क्लेमेंशन रिडक्शन, दोनों रिडक्शन है और दोनों का रिएक्टेंट प्रोडक्ट एक ही होता है, बस रिएजेंट चेंज होता है। क्लियर है? ओके। थर्ड हाँ, Hell Volhard Zelinsky, Hell Volhard, Volhard Zelinsky, Zelinsky, जिसको हम एच वी जेड के नाम से जानते हैं बेटा। ये इंपॉर्टेंट रिएक्शन है इन दोनों के लिए, ठीक है ना। अच्छा, अब आपका बचा अमाइंस। अमाइंस से आपका आएगा पहला Hofmann bromide degradation, Hofmann, Hofmann bromamide, bromamide degradation, D Hofmann bromide degradation. दूसरा, पहला इसके अंदर हॉफमैन ब्रोमाइड डिग्रेडेशन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्लियर है। अच्छा, इसके बाद <coughs> इसके अंदर आता है आपका, हम्म, coupling reaction, coupling reaction important है दोनों के लिए। ऑरेंज, चाहे वो ऑरेंज डाई बनाए, ऑरेंज डाई या फिर आपका येलो डाई, येलो डाई कुछ भी बना दे, क्लियर है बेटा। तो ये आपकी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रिएक्शंस है, याद रखिएगा। अल्कोहल फिनॉल के अंदर कोलबेज, राइमर टाइमर, विलियमसन। अच्छा, विलियमसन पढ़ेंगे ना तो दोनों के लिए सिमेट्रिक एंड अनसिमेट्रिकल, दोनों के लिए सिमेट्रिकल एंड अनसिमेट्रिकल दोनों के लिए बेटा, क्लियर है। उसके बाद आपके इसके अंदर रोजनमुंड, वुल्फ किश्नर, वुल्फ किश्नर और ये सेम जैसी ही है बेटा, अब बस आपको इसमें रिएजेंट चेंज करना होता है, ये दोनों सेम ही है, है ना बेटा। फिर हेल वोल्हार्ड ज़िलिंस्की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये बहुत ज़्यादा जनरली पूछी जाती है, और इसके अंदर इसको टारगेट कर लीजिएगा। कन्वर्जन में भी बहुत ज़्यादा यूज होती है ये, कन्वर्जन के अंदर भी स्टेप डाउन रिएक्शंस के लिए, स्टेप डाउन जिसमें नंबर ऑफ कार्बन कम होते हैं, स्टेप डाउन रिएक्शंस में बहुत ज़्यादा यूज होती है, और कपलिंग रिएक्शन भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये बेटा आप लोगों के most important name reactions हैं, ठीक है। इनको तो शॉर्ट फॉर शॉर्ट शॉर्ट करके ही जाइएगा, कुछ भी हो जाए इनको करके ही जाइएगा, आपकी कोई भी रिएक्शन खाली नहीं जाएगी और सारे के सारे इन्हीं में से आपको मिल जाएंगी रिएक्शंस करने के लिए, क्लियर बेटा। और कोई भी डाउट होगा तो प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। वीडियो अगर अच्छी लगी दोस्तों को शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तब तक के लिए टेक केयर।